तपुगड़कस्वे की तरेहान सोसाइटी में चल रही भागवत कथा के चौथे दिन गोवर्दन की जाकी सजाई गई किष्ण का नहिया ने अपने सखाओ के साथ दहीवे मक्षन खाया कथा में आए भगतों ने गोवर्दन पूजा कर कथा का आनन लिया कथा के अंत में आरती कर लड़ू गोपाल को 56 भोग के प्रसाद का भोग लगा भकतों को वित्रित किया गया इस अफसर पर रवी वशिष्ट ब्रजेश ललित हेमंत सहित बड़ी संख्या में महिलाए भी उपस्तित रही चित्रकूट धाम से आय व्यास विकाश शुकला द्वारा 31 मार्च से प्रती दिन स्चाम 6 बजे से संगीच में भागवत कथा वाचन किया जा रहा है